तो हेलो दोस्तों दोस्तों ये है होंडा की S P one twenty five one twenty five segment की गाड़ी है ये। भाई बहुत ही ज़्यादा सेल हो रही है ये गाड़ी प्रेजेंट टाइम पे। तो आज इस वीडियो में इस गाड़ी का फुल डिटेल रिव्यू करेंगे, इसकी Price, Mileage, Engine specification और Features के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी की Price बता देता हूँ। इस गाड़ी की एक शोरूम Price है नवासी हज़ार आठ सौ तिरालीस रुपये। बात करें ऑन रोड की तो वो है एक लाख पाँच हज़ार सात सौ उनचास रुपये। अयोध्या में सरदार होंडा पे अभी ये गाड़ी अवेलेबल है। आप आके यहाँ पे इस गाड़ी को चेक कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी का फ्रंट लुक दिखा देता हूँ। तो भाई ये देखिए इस गाड़ी का front look, glossy black finish के साथ में इसका विंडशील्ड दिया गया है, होंडा का लोगो मिल जाता है। इस गाड़ी में फ्रंट में एलईडी हेडलाइट का सेटअप दिया गया है, यहाँ पे एलईडी लिखा हुआ मिल जाता है। और भाई हाई लो बीम के साथ में इसकी हेडलाइट मिल जाती है। ये इस गाड़ी का ग्राफिक्स वाइजर पे दिया गया है, काफ़ी बेहतरीन लुक्स के साथ में आती है ये गाड़ी। स्पोर्टी लुक के साथ में इसका फ्रंट दिया गया है। यहाँ पे इंडिकेटर ऑफर किया गया है, एस पी वन ट्वेंटी फाइव की ब्रांडिंग मिल जाती है। यह है इस गाड़ी का फ्रंट टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। सस्पेंशन पे इसके रिफ्लेक्टर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा फीचर है। यह इस गाड़ी का front alloy wheel. Alloy wheel की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और देखने में भी काफ़ी प्यारा लगता है इस गाड़ी का एलॉय व्हील। बात करें टायर की तो भाई इसमें एम आर एफ का टायर ऑफ़र किया गया है जो कि ट्यूबलेस टायर है। ये बात करें टायर सेक्शन की तो इस गाड़ी में फ्रंट में अस्सी सौ अठारह सेक्शन का टायर ऑफ़र किया गया है, ट्यूबलेस टायर मिल जाता है इस गाड़ी में। दो सौ चालीस एम एम की डिस्क ब्रेक दी गई है इसमें फ्रंट में और भाई रियर में ड्रम ब्रेक ही मिलता है। इस गाड़ी में मतलब ए बी एस का कोई भी ऑप्शन नहीं देखने को मिलता। ये देखिए इसका टायर सेक्शन अस्सी सौ अठारह सेक्शन का टायर सेक्शन दिया गया इस गाड़ी में। एम आर एफ का टायर ऑफ़र किया गया है। यह है इस गाड़ी का कंप्लीट फ्रंट लुक। अब बात करते हैं साइड लुक की। तो भाई साइड से भी साइड से भी ये गाड़ी काफ़ी स्पोर्टी दिखती है। ये इस गाड़ी का हैंडल बार आप देख सकते हैं। इसमें passing switch, horn switch, indicator switch offer की गई। यहाँ पे इंजन किल स्विच और इंजन स्टार्ट स्विच मिल जाती है। ये है इस गाड़ी का की आप चेक कर सकते हैं। काफ़ी बेसिक सी की ऑफ़र की गई है, जो मतलब बहुत पहले से होंडा साइन आती थी ना, उसमें भी यही की ऑफ़र की जाती थी होंडा की तरफ से। इस गाड़ी में भी बैटरी नहीं लगी हुई है, लेकिन इसमें फ्रंट में फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल दिया गया है इस गाड़ी में, जिसमें आप gear indicator, tachometer, speedometer, odometer, trip A, trip B, मतलब हर एक चीज़ इसमें शो होता है। क्लॉक और एवरेज, Mileage, मतलब हर एक चीज़ इस गाड़ी के मीटर कंसोल पे शो होता है। ये इस गाड़ी का फ्यूल टैंक काफ़ी स्पोर्टी लुक के साथ में आता है। ग्राफिक्स आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे होंडा का लोगो मिल जाता है। और भाई ये देखिए इस साइड से, ये है इस गाड़ी की पासिंग स्विच। इसमें हाई लो बीम स्विच और पासिंग स्विच मतलब तीनों इंटीग्रेट किया गया है एक ही स्विच में, जो कि काफ़ी अच्छा फीचर लगा मुझे। और बात करें टैंक कैपेसिटी की तो इसमें 11 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी दी गई है।
इसके टैंक पे, टैंक काउल पे होंडा का लोगो मिल जाता है और भाई टैंक काउल काफ़ी बड़े साइज़ का दिया गया है। आप देख सकते हैं ये इस गाड़ी का सिंगल हॉर्न सिंगल हॉर्न ही ऑफ़र किया जाता है कंपनी की तरफ से। यह इस गाड़ी का इंजन कवर फाइबर फिनिश के साथ में दिया गया इसका engine cover five speed gear box के साथ में आती है ये गाड़ी। बात करें इंजन स्पेसिफिकेशन की, इसमें 123.9 सीसी का single cylinder four stroke two valve air cooled SI engine दिया गया है। फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम के साथ में आता है ये इंजन फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ में। बात करूँ पावर की तो 10.8 पीएस की पावर प्रोड्यूस करता है पचहत्तर सौ आरपीएम पे और 10.9 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है 6000 आरपीएम पे। इसमें side stand engine cut off sensor का फीचर मिल जाता है। यहाँ पे sp 125 की बैजिंग मिल जाती है। ग्राफिक्स आप इस गाड़ी का चेक कर सकते हैं। इसका सीट काउल ब्लैक फिनिश के साथ में दिया गया है, रेड और वाइट स्टिकर के साथ में। यहाँ से आप इसका सीट काउल ओपन कर सकते हैं, मतलब सीट ओपन कर सकते हैं। ये इस गाड़ी का रियर सस्पेंशन, रियर में फाइव वे एडजस्टेबल कॉइल स्प्रिंग के साथ हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिया गया है। चैन कवर इसका फाइबर मटेरियल के साथ में आता है। साड़ी गार्ड और लेडीज़ फुटरेस्ट मिल जाता है इस गाड़ी में। ये है इस गाड़ी का कंप्लीट रियर लुक। आपको ये गाड़ी पीछे से कैसी लगती है हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। यह है इसका grab handle, single grab handle मिल जाता है और भाई सिंगल सीट के साथ में आती है गाड़ी। इसमें रियर में हाइलोजन बल्ब के साथ इसकी टेल लाइट दी गई है। ये इसका इंडिकेटर आप चेक कर सकते हैं। होंडा का लोगो मिल जाता है। यहाँ पे नंबर प्लेट के लिए लाइट मिल जाती है और भाई नंबर प्लेट यहाँ पे आप प्लेस कर सकते हैं। मडगार्ड काफ़ी बड़े साइज़ का इसमें दिया गया है। यह है इस गाड़ी का सीट काउल, ब्लैक फिनिश के साथ में इसका लुक्स और भी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। आप चेक कर सकते हैं इसका होंडा लिखा हुआ मिल जाता है यहाँ पे। और भाई सीट की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। ये इस गाड़ी का एग्जॉस्ट टेल पाइप, रियर में इसमें काफ़ी वाइड टायर दिया गया है फ्रंट के मुकाबले। रियर में 180 आर अठारह सेक्शन का इसमें रियर में टायर ऑफर किया गया है, ट्यूबलेस टायर है ये। और भाई रियर में 130 एम एम की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। एलॉय व्हील काफ़ी बेहतरीन लगता है इस गाड़ी का। यह है इसका एग्जॉस्ट टेल पाइप, सिल्वर नहीं स्टील फिनिश के साथ में इसका एग्जॉस्ट टेल पाइप दिया गया है। कुछ ऐसा दिखता है इस गाड़ी का कार्बन फाइबर फिनिश। और भाई इस गाड़ी में सेल्फ स्टार्ट और किक स्टार्ट का दोनों ऑप्शन मिल जाता है। सिंगल सीट के साथ में आती है ये गाड़ी। अब बात करता हूँ भाई इस गाड़ी की डायमेंशंस के बारे में। इस गाड़ी की टोटल लेंथ है 2020 एम एम की, विड्थ है सात सौ पचासी एम एम की। इस गाड़ी की हाइट है 1103 एम एम की, सीट हाइट है 790 एम एम की, व्हील बेस है बारह सौ पचासी एम एम का। बात करें ग्राउंड क्लियरेंस की तो वो है 160 एम एम की। कर्व वेट है इस गाड़ी का 116 किलोग्राम का, जो कि काफ़ी कम है, जिसकी वजह से इस गाड़ी का Mileage और भी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। top speed है 99 किलोमीटर पर आवर की। तो कैसी लगी आपको ये गाड़ी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। इस गाड़ी में इसके सेगमेंट के हिसाब से काफ़ी अच्छे अच्छे Features ऑफर किए गए हैं। इसका लुक्स भी काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। और भाई इसमें एलईडी हेडलाइट और digital meter console, disc brake और ट्यूबलेस टायर टायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। तो कैसी लगी आपको sp 125 का ये वाला red color आता? लास्ट में मैं आपको एक कलर इसका दिखा दूंगा जो कि नया लॉन्च किया गया है, वो आप देख कर जरूर जाइएगा। तो कैसी लगी आपको वीडियो हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।